नमस्कार, City Big News देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ साक्षी सोनी। तो चलिए नजर डालते हैं आज की ताज़ा खबरों की ओर। सबसे पहले खबर के ऊपर नजर डालते हैं, पंजाब सरकार की तरफ से कच्चे कर्मचारियों को लेकर के काफ़ी सारे फैसले लिए गए हैं और पंजाब सरकार ने कच्चे कर्मचारियों को नियमित करने का फैसला ले लिया है। इसी के चलते हरियाणा सरकार ने सोचा कि लगातार धरने प्रदर्शन चलते हैं कच्चे कर्मचारियों के, तो क्यों ना पंजाब सरकार की तर्ज के ऊपर नियमित तो नहीं कर सकते हैं हरियाणा के अंदर, लेकिन लोग जो है आग बबूला ना हो जाए, दोबारा से मांगे ना मानने लगे, इसी को लेकर के हरियाणा सरकार ने अपना दांव पेच खेलते हुए जो भी कच्चे कर्मचारी है उनकी आयु सीमा बढ़ा दी है। जी हाँ, कच्चे कर्मचारियों की आयु सीमा बावन साल तक बढ़ा दी गई है। ये पहले जो है कम थी, जिसे अब दस साल तक बढ़ा दिया गया है। हालांकि अलग-अलग विभाग के अंदर अलग-अलग तरीके से जो है ये बढ़ाई गई है। हरियाणा सरकार का कहना है कि सभी की दस साल तक नहीं बढ़ेंगी, बल्कि जिन्होंने जितना काम किया होगा कच्चे कर्मचारियों ने, उन्हीं की इस तरीके से बढ़ेंगी, लेकिन दस साल जो है अधिक से अधिक बढ़ाई जा सकती है। इसके अलावा अगर बात कर ली जाए कि किसे कितनी मिलेगी आयु के अंदर छूट, तो आपको बता दूं एससी बीसी कैटेगरी के अंदर काम करने वाले लोगों को पाँच साल तक की छूट दी जाएगी। इसके अलावा दिव्यांग को जो है दस साल तक की छूट दी जाएगी। पुलिस को जो है आयु निर्धारित नहीं है, इसमें जो है एससी बीसी को पाँच वर्ष की छूट दी जाएगी। महिलाओं की बात की जाए तो महिलाओं को भी सेना में दिव्यांग हुए फौजी की पत्नी, विधवा और तलाकशुदा महिला को पाँच वर्ष तक की छूट मिलेगी। दो वर्ष से पति से अलग रहने वाली महिला हो या वो महिला जिसने शादी नहीं की, उसे भी पाँच वर्ष तक की छूट दी जाएगी अगर वो कच्ची कर्मचारी है। इसके अलावा अनुबंध कर्मचारी जैसे कि एडहोक अनुबंध या फिर डेली वेजेस के ऊपर काम करने वाले कर्मचारी को भी बावन साल तक आवेदन करने की छूट दे दी गई है। ये हरियाणा सरकार की तरफ से एक बड़ा फैसला लिया गया है। इसके अलावा अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि अब सीसीटीवी लगाना किसी भी सार्वजनिक और निजी इमारत में बेहद ज्यादा जरूरी है और ये फैसला लिया गया है गुजरात के अंदर। गुजरात सरकार ने ये फैसला लिया है कि सार्वजनिक और निजी इमारतों में सीसीटीवी लगाना अनिवार्य है, चाहे वो शॉपिंग कॉम्प्लेक्स हो, मॉल हो, होटल हो, सिनेमा, सिनेमा हॉल हो या फिर मनोरंजन स्थल हो, स्कूल हो, पुस्तकालय हो, धार्मिक स्थल हो, बस रेल रेलवे स्टेशन हो, औद्योगिक इकाई हो, पार्किंग प्लस और आवासीय सोसाइटी के गेट पर सीसीटीवी लगाना जरूरी होगा। विधानसभा के जारी बजट सत्र में इस संबंध में विधेयक लाने की पूरी की पूरी तैयारी जो है कर ली गई है। हालांकि आपको क्या लगता है कि इस तरीके की घटनाएं जो लगातार बढ़ती जा रही है क्राइम को लेकर के, उसके उपलक्ष्य के अंदर क्या हरियाणा के अंदर भी इस तरीके का फैसला लिया जाना चाहिए, वो नीचे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख करके बताइए। इसके अलावा अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान ने कई बड़े फैसले लिए और इस बड़े फैसले के अंदर एक बड़ा फैसला लिया गया है, वन एमएलए वन पेंशन, यानी कि एमएलए चाहे कितनी बार भी रहा हो, विधायक चाहे कितनी बार भी रहा हो, दो बार, चार बार, एक बार, तीन बार, लेकिन पेंशन जो है सिर्फ एक टर्म की दी जाएगी। और वैसे ही अगर सांसद है, अगर सांसदों ने भी बहुत बार चुनाव लड़ा है और उससे पहले वो विधायक रह चुके हैं, तो सांसद और विधायक दोनों की पेंशन जो है उन्हें नहीं दी जाएगी। अगर वो सांसद है तो उन्हें सिर्फ सांसद की पेंशन दी जाएगी और वो विधायक चाहे कितनी बार रहे हों उनको विधायक की पेंशन नहीं दी जाएगी। इसके अलावा अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि मनोरंजन का महाडोज जो है अब शुरू हो चुका है। जी हाँ, आईपीएल की शुरुआत हो चुकी है, जिसका भारतीयों को बेसब्री से इंतजार रहता है। इसके अंदर 10 टीमें पैंसठ दिन तक चौहत्तर मैच खेलेंगी, 12 दिन जो है दो दो गेम चलेंगे। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि hisar से सटे गांव के अंदर शिकारपुर में बिजली निगम की टीम पर हमला कर दिया गया। बिल न भरने पर कनेक्शन काटने गई थी टीम और दो घायल है, जिसकी वजह से वो अस्पताल के अंदर भर्ती हैं। सेक्टर 14 में जो है लगातार पानी की बर्बादी हो रही थी और पानी की बर्बादी को बचाने के लिए नगर निगम की तरफ से एक फैसला लिया गया, जिसके चलते 5 लोगों के चालान काटे गए हैं। आपको बता दूं कि टोहाना के पास एक अज्ञात व्यक्ति ने ट्रेन के इंजन पर पत्थर बरसा दिए और जो वहां पर पायलट थे, लोको पायलट, उन्होंने भाग करके अपनी जान बचाई है। इंजन पर शरारती तत्व ने जो ये पत्थर बच-, बरसाए हैं, इसको लेकर के उसके ऊपर जो है केस दर्ज कर दिया गया है। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए बता दूं कि हरियाणा के मुख्यमंत्री सीएम मनोहर लाल खट्टर जो है आज hisar के अंदर होंगे और hisar के अंदर होने के पीछे के कई बड़े कारण हैं। कई जगह का शिलान्यास करना है, उन्होंने उद्घाटन करना है और 26 और 27 दोनों दिन जो है वो शिलान्यास और उद्घाटन के दौरान hisar और hisar के आसपास के गांव के अंदर ही रहेंगे। हालांकि अगर आज की बात की जाए तो आज एचएयू के अंदर जो है आपको बता दूं कि एक संग्रहालय बनाया है नया, उसका उद्घाटन करने के लिए पहुंचेंगे। अगली खबर की ओर बढ़ते हुए आपको बता दूं कि मय्यड़ में बनने वाले 50 बेड के आयुर्वेदिक अस्पताल में सेंट्रल एसी से लेकर के नर्सिंग कॉल सेंटर और पब्लिक एड्रेस सिस्टम जैसी सुविधाएं जो है अब मिलने वाली है। खैर ये तो यहीं तक की खबर थी। अगर आपके शहर की भी कोई ऐसी बड़ी खबर है जो आप लोगों को बताना चाहते हैं तो वो भी हमारे कमेंट सेक्शन के अंदर लिख करके बता सकते हैं। ये थी साक्षी सोनी की रिपोर्ट। नमस्कार।